के बार किसी किसी को जब सरील में दर्ध होता है थकावट सिमयसुस होती है तो उसको पेन किलर का सहारा लेना पड़ता है तो उनसे मैं ये कहना चाहूंगा आप पेन किलर बिल्कुल ना ले आप कोई पता होगा शायद कि हमारे लिवर पे और किड्नी पे कितना हानिकारक बस ये दो चीज़ ले ले आपको और कुछ लेने की जरुत नहीं है 100-100 गिराम ले बराबर मात्रा में अब इसको तैयार कैसे करना आपको पहले अच्छी तरह से इन दोनों को भून लो किसी कड़ाई में या तवे पर भून लो अच्छी तरह से हलका हलका सा भून कर इसको पीस के बारिक पोडर बना लो अब जब भी आपको पेंगिलर की जरुत पड़े तब भी आप ले सकते हैं एक एक चमबा सुबा शाम दूद से या पानी से खाना खाने बाद या पहले कभी भी लेने आप लेकिन अगर आपको रेगुलरली ऐसा रहता है कि ठकावट सी कमज हैं क्या करें इसके लिए चलिए उन सभी के लिए पता देता हूं चाहे आपके सरीर की कहीं की भी नसिव लोग हो यह बिल्कुल आसानी से खुल जाएगी जी हाँ यह हकीकत है मैंने जिसको भी परियोग कराने के लिए बोला है और उनने किया है तो रिजल्ट हंडडर बन आप पांच आप आप ह्री दानेयाले हती है उसके लांच और पांच इसके अंदर काली मिर्च डाल मिर्च पिशके अच्छी मां ले एक गिलास पानी के अंदर अच्छी तरह से पका उबल viennent चोथे दिनर इसको विए भाल गूल चोथे दिन में ही आपकी नसे बिल्कुल खुल जाएंगी। चोथे दिन में ही आपकी दिन में पानी से ले खाना खाने के बाद बस आप ये कर लें चार से पास दिन में आपके दिक्कत हमेशा के लिए करता मोती चली जाएगी।